दोस्तों, वर्ल्ड कप 2023 होने वाला है क्रिकेट का और भारत की टीम भी अनाउंस हो चुकी है। सभी देशों की टीमें जो भी इसमें इनफैक्ट हिस्सा ले रही हैं, सबने टीम्स अपनी घोषित कर दी है। भारत की टीम में आश्चर्यजनक रूप से एंट्री हुई है आर Ashwin साहब की। जी नहीं, जी हाँ, रविचंद्र Ashwin साहब की। रविचंद्रन एक तरह से रिजेक्ट हो चुके थे, अक्षर पटेल ने उनकी जगह ले ली थी, लेकिन एशिया कप में अक्षर पटेल जैसे ही इंजर्ड हुए और हमारे आर Ashwin साहब को मौका मिला किसमें, ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध, और ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध उन्होंने कमाल की बॉलिंग करी। अब ये देखिए कि किस्मत ने कैसे पलटा खाया। अक्षर पटेल बाहर हैं क्योंकि वो इंजर्ड हैं, और जिनको बाहर करके अक्षर पटेल की जगह बनी थी, यानी आर Ashwin साहब एक बार फिर से भारत की टीम में हैं। और ये एक और कमाल की बात बता दूं, 2011 में जिस टीम ने वर्ल्ड कप जीता था धोनी की अगुवाई में, उस टीम से सिर्फ दो प्लेयर हैं जो भारत के इस समय वर्तमान में जो 15 लोगों की टीम भारत ने क्रिकेट टीम जो अनाउंस की है, उसमें सिर्फ दो लोग हैं, एक विराट कोहली साहब और एक ये हैं आर Ashwin जी। आर Ashwin बहुत अच्छे बॉलर रहे हैं, स्पिन में इनका कोई मुकाबला नहीं है, लेकिन हाँ कभी-कभी ये बैटिंग में भी बड़ा अच्छा अपना हाथ आजमा देते हैं। बाकी कोहली साहब तो खैर इतिहास लिख रहे हैं। उसके साथ-साथ जो इस बार आंखें रहेंगी, नज़र रहेगी, शुभमन गिल उसमें सबसे आगे होंगे, फिर शमी है और पूरी लिस्ट है, मैं आपको बता दूं। और इस लिस्ट में, आ, इस लिस्ट में होंगे सिर्फ रविचंद्रन, इनके साथ रविचंद्रन Ashwin के साथ आए हैं विराट कोहली, लेकिन रोहित शर्मा एज ए कैप्टन हैं, हार्दिक पांड्या वाइस कैप्टन हैं, फिर है शुभमन गिल, विराट कोहली तो हैं ही हैं, श्रेयस अय्यर, के.एल.राहुल, रविंद्र जडेजा, शार्दुल ठाकुर, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज, कुलदीप यादव, मोहम्मद शमी, ईशान किशन और सूर्यकुमार यादव। यानी कि इस समय बड़ी बैलेंस्ड टीम है और इस टीम ने वर्तमान में भारत को नंबर एक पे ला करके खड़ा करा हुआ है हर एक फॉर्मेट में। इसमें से सारे एक से बढ़कर एक हैं और अगर वर्तमान स्थिति देखी जाए तो ये बड़ी अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं सारे, बॉलर भी और बैट्समैन भी। फील्डिंग तो हमारी ठीक है, कभी-कभी ये कर जाते हैं, उसमें कमी छोड़ देते हैं, कभी कभार, कभी कभार तो आसान से कैच, अच्छा आसान सी फील्डिंग भी नहीं कर पाते हमारे लोग, कर जाते हैं उसमें। लेकिन as a team they are playing best और इस समय ये बेस्ट 15 की स्क्वाड है जिसमें हमारी टीम इस समय टॉप पर चल रही है ओडीआई में।
यानी वर्ल्ड कप से पहले जो वनडे की रैंकिंग है उसमें नंबर वन पे भारत है, टी ट्वेंटी में भी नंबर वन पे भारत है और टेस्ट मैचों में भी। इससे पहले सिर्फ साउथ अफ्रीका ने ये करिश्मा करा था 2012 में। 2012 में दक्षिण अफ्रीका तीनों फॉर्मेट्स में नंबर एक पर थी और उसके बाद से अब भारत का नंबर आया है इतने सालों बाद। तो कितनी बड़ी अचीवमेंट रही है ये भारतीय टीम की। और वही ये टीम है जिसकी बात मैं कर रहा हूं इस समय, जो वर्ल्ड कप के लिए खेलने जा रही है। और आप लोगों से मेरा एक प्रश्न रहेगा कि जो अक्षर पटेल की जगह रविचंद्रन Ashwin साहब टीम में आए हैं, क्या ये किस्मत थी या ये भगवान की कृपा हुई? किस कारण, क्या कारण रहा होगा, कैसे आर Ashwin साहब की एंट्री हो गई, जबकि वो तो पूरी तरह बाहर से इस पूरी सीरीज में, उससे पहले भी वो पूरी तरह नहीं इन्वॉल्व हुए क्रिकेट में, भारत की टीम में नहीं रहे रहे खेल रहे थे। तो कैसे, क्या चीज़ थी जो उनके पाले में चली गई? कौन सी वो ताकत है जिसने आर Ashwin साहब को इन कर दिया है इस स्क्वाड में जो पंद्रह लोगों की टीम भारत ने अनाउंस करी है? और पहला मैच होने वाला है आठ अक्टूबर को ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध, और ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध होगा चेन्नई में। चेन्नई में आर Ashwin का आना भारत के लिए बहुत बड़ी बात है, क्योंकि वहां की पिच स्पिनर्स को बड़ी हेल्प करती है और आर Ashwin एक्सपीरियंस्ड हैं, पुराने घाघ हैं ये, और ये ऑस्ट्रेलिया को नचाएंगे इतना पता है। लेकिन आप लोगों से प्रार्थना यह है कि आप बताइए अपना व्यू कि किस कारण, क्या चीज़ रही, किस ताकत ने आर Ashwin को इन कर दिया और क्या वो ताकत थी जिसने बिल्कुल टीम में पक्की जगह बनाने वाले अक्षर पटेल को बाहर कर दिया।